दोस्तों, जिस इंसान के लिए आप बहुत ज़्यादा रोए फिर भी उस इंसान ने आपके प्यार को और आपकी फीलिंग को नहीं समझी, क्या ऐसा हो सकता है कि वो इंसान आपको उतनी ज़्यादा प्रायोरिटी देने लगे जितनी प्रायोरिटी आप उस इंसान को देते हो? बिल्कुल आपका पार्टनर आपको उतना ज़्यादा प्यार कर सकता है जितना प्यार आप अपने पार्टनर से करते हो। मैं तो आपको यहाँ तक कहता हूँ कि अपने पार्टनर वाली बात भूल जाए। अगर इस वीडियो में बताई गई बातों को आपने जेन्युइनली फॉलो किए ना, तो एक टाइम के बाद आप खुद इस बात को महसूस करेंगे कि आपके साथ जुड़े हुए जो और भी लोग होते हैं ना, वो भी आपको पहले से ज़्यादा प्रायोरिटी देंगे, आपको पहले से ज़्यादा रिस्पेक्ट के साथ ट्रीट करेंगे। हाँ, ये मैं मानता हूँ कि मेरे वीडियो में बताई गई कुछ चीज़ें उनको फॉलो करना मुश्किल होता है, लेकिन हमेशा याद रखो वो चीज़ें सिर्फ मुश्किल होती, इम्पॉसिबल नहीं होती। और लाइफ में मुश्किल निर्णय ही हमारी लाइफ को आसान बनाता है। दोस्तों, मैं आपके साथ इस वीडियो की शुरुआत ना पॉजिटिव फीडबैक के साथ करना चाहता हूं और बाद में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि ये पॉजिटिव फीडबैक शेयर करना मेरे लिए क्यों जरूरी था। दोस्तों, एक लड़के का मुझे ईमेल आया जिसमें उसने लिखा था कि आपके वीडियो से हमेशा मैंने ये सीखा कि भाई खुद को इम्प्रूव करना, खुद को बेहतर बनाना और फिर लोगों के सामने अपने आप को कैसे प्रेजेंट करना, क्योंकि मेरी गर्लफ्रेंड मुझे प्रायोरिटी नहीं दे रही थी, इग्नोर कर रही थी, तो मैंने इन चीज़ों को फॉलो करना स्टार्ट किया। एक टाइम के बाद मेरी गर्लफ्रेंड आज मुझे प्रायोरिटी दे रही है, मैं अपनी लाइफ में काफ़ी कॉन्फिडेंस भी फील करता हूँ। लेकिन एक चीज़ जो मेरे लिए बहुत ज़्यादा शॉकिंग थी कि जो और लोग मेरे साथ कनेक्ट है, मेरे दोस्त या जहाँ पर मैं काम करता हूँ, वो लोग भी पहले से ज़्यादा मुझे रिस्पेक्ट के साथ देखते, वो लोग भी मुझे उनकी लाइफ में एक प्रायोरिटी पर्सन की तरह देखने लगे। तो इससे लाइफ में मेरा बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस बढ़ गया और मैं ऐसा फील कर रहा हूँ कि यार मैं अपनी लाइफ में बहुत ही अच्छे टाइम से गुजर रहा हूँ, जो एक टाइम पे हमेशा अपनी गर्लफ्रेंड के सामने उनको रिक्वेस्ट करता रहता था। दोस्तों, ये फीडबैक आपके साथ शेयर करने का मतलब मेरा ये है कि इस फीडबैक से, इस ईमेल से मुझे तो बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिला कि मैं ऐसे वीडियो और बनाऊं जो लोग डिप्रेस हो जाते हैं ऐसे रिलेशनशिप प्रॉब्लम के कारण। और आपके साथ भी ये शेयर करना जरूरी था क्योंकि यार जब आप प्रॉब्लम में होते ना तो आपके लिए ये सोचना कि चीज़ें बदल सकती है, रियल में आपके लिए वो इम्पॉसिबल जैसा लगता है, बट इस चीज़ के ऊपर आपका बिलीव बन सके कि हाँ लाइफ में एक्शन लेने से सब कुछ बदल सकता है, चाहे लाइफ की या रिलेशनशिप की कोई भी सिचुएशन क्यों ना हो। दोस्तों, हमेशा इस बात को याद रखना कि जब कभी आप अपनी लाइफ में या रिलेशनशिप में बदलाव चाहते हो तब आपको एक्शन लेना पड़ेगा। बहुत सारे लोग बाबाओं के पास जाते हैं या टेरो कार्ड रीडिंग में वो वीडियो देखते रहते हैं करंट फीलिंग जानने के बारे में, लेकिन ये सब कुछ करेंगे फिर नहीं होगा जब तक आप एक्शन नहीं लेंगे। तो दोस्तों, अब हमें बात करनी जाए उस चीज के बारे में कि भाई इस सिचुएशन में आपको क्या एक्शन लेनी पड़ेगी, क्या चीज है जो रियल में आपको करनी है। दोस्तों, सबसे पहली चीज आपको उस इंसान को यह दिखाना बंद करना होगा कि आप उनके बिना नहीं रह सकते। खुद को ऐसे प्रिटेंड करना बंद कर दो कि यार तुम उनके बिना खुश नहीं रह सकते, उनके बिना जिंदा नहीं रह सकते।
जैसे हमने पहले इस वीडियो की शुरुआत इस बात से की कि आप उनके सामने बहुत रो चुके हो, आपने हमेशा उनके सामने हाथ जोड़ी है, रिक्वेस्ट करी है, उनके सामने लड़े हो, या आप जो भी चीज़ें कर रहे हो ना उनको मनाने के लिए या उनको इस चीज़ का एहसास दिलाने के लिए कि भाई आप उनको कितना ज़्यादा प्यार कर रहे हो, तो आपकी सारी चीज़ों से ना आप एक चीज़ दिखाने की कोशिश कर रहे हो कि भाई हम तुम्हारे बिना रह ही नहीं सकते। हम अपनी तरफ से अपनी फीलिंग शेयर कर रहे होते हैं दोस्तों, लेकिन सामने वाला इंसान इन सारी चीज़ों को कैसे समझता है, उनका पॉइंट ऑफ व्यू हमारे लिए क्या बनता है जब उनके सामने रोते हैं, जब हम उनके सामने रिक्वेस्ट करते हैं, तब एक ही चीज़ वो हमारे बारे में सोचता है कि भाई तुझे मेरी नीड है, लेकिन मुझे बिल्कुल भी तेरी कोई नीड नहीं है। अब आप खुद सोचिए, कोई ऐसी चीज़ जो आपको मुफ्त में मिल रही है पर आपको उसकी नीड नहीं है, तो आप क्या करोगे? आप इग्नोर करोगे, आप उनके बारे में सोचोगे भी नहीं। हमेशा लोगों के साथ यही होता है, जब वो किसी के सामने रोते हैं, जब वो किसी को ये दिखाते हैं कि मैं तुम्हें कितना ज़्यादा प्यार करता हूँ, तब सामने वाले इंसान का उसमें कभी भी इंटरेस्ट नहीं बनेगा। आप मैक्सिमम टाइम समाज में ऑब्जर्व करोगे तो यही सिचुएशन आपको देखने को मिलेगी कि एक इंसान बहुत ज़्यादा प्यार करता है, उसके पीछे भागता है, रोते रोते उसको बताता है कि मैं कितना ज़्यादा प्यार करता हूँ। आप देखोगे कि इस तरह से रोने वाले इंसान को सामने वाला इंसान सिर्फ इग्नोर करेगा। क्यों? क्योंकि ये इंसान ना उसको बता रहा है कि भाई तूने ऑलरेडी मुझे जीत लिया है, मैं तुझे फोकट में इतना ज़्यादा प्यार करता हूँ, तुझे ना मुझे जीतने के लिए या मुझे इम्पोर्टेंस देने के लिए, मुझे टाइम देने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। जब आपको ना कोई चीज़ें ऐसे ही मिलने लगती है, किसी का प्यार ऐसे फालतू में मिलने लगता है, तब सामने वाले इंसान का मन ही नहीं करता, उल्टा वो आपसे दूर भागेगा, क्योंकि ऐसे प्यार से वो परेशान हो गया है, उनका इंटरेस्ट बिल्कुल भी नहीं बनेगा। दूसरी चीज, focus to build your life. अब ना जैसे मैंने आपको पहले बताया कि अब आपको ये दिखाना बंद कर देना है कि भाई आप उनके बिना रह नहीं सकते, बट अब जो मैंने आपको बात बताई कि आपको फोकस करना है अपनी लाइफ को बिल्ड करने के लिए, इसका मतलब समझो, इसका मतलब ये नहीं कि आपको बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल बन जाना है या आपको लाइफ में बहुत कुछ कर लेना है, लेकिन मेंटली आपका माइंडसेट बदलना चाहिए। दोस्तों आपका माइंडसेट यहाँ पर बदलना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि आप जिस इंसान को प्यार करते हो उनके सामने आपने रोकर देख लिया बार बार, फिर भी उस इंसान को फर्क नहीं पड़ा, तो डेफिनेटली आपको ये बात समझनी होगी कि आपके अगले कदम में बदलाव होना चाहिए। अब आपको बिल्कुल भी उस इंसान के बारे में, बिल्कुल भी उस रिलेशन के बारे में नहीं सोचना। आपका मेंटली फोकस ना अपनी लाइफ को बिल्ड करने के लिए होना चाहिए। अपने करियर में और अपनी हैप्पीनेस में आप पहले से ज़्यादा बेहतर कैसे हो सकते हो, उसी चीज़ के लिए आपको काम करना होगा। सबसे पहले ना मेंटली आपका अपनी लाइफ को बिल्ड करने के लिए एक्टिव होना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि दिन भर हम क्या सोचते रहते हैं उस इंसान के बारे में कि वो मेरे प्यार को यूँ नहीं समझ रहा है, वो किसी और से बात कर रहा है, वो ऑनलाइन है, वो फ्री है, कहीं और टाइम स्पेंड कर रहा है। ये जो मेंटली आप एफर्ट लगा रहे हो ना उस इंसान के बारे में सोचने के लिए या उनके साथ झगड़ा करने के लिए या उनके सामने रोने के लिए, ये सारा मेंटली एफर्ट इस चीज़ के बारे में लगाओ कि कैसे मैं अपनी लाइफ को और ज़्यादा बेहतर कर सकता हूँ, मैं अपने करियर को और ज़्यादा शानदार बना सकता हूँ। दोस्तों आज के टाइम का सबसे बड़ा ट्रूथ जो आपको समझना होगा कि आप कितने भी अच्छे हो, कितना भी लॉयल इंसान हो और कितना ज़्यादा अपने पार्टनर को आप प्यार करते हो, लोगों का ना आपके ऊपर ध्यान जाएगा ही नहीं। लेकिन आप अपने सपनों के पीछे कितने ज़्यादा भाग रहे हो, आप अपनी लाइफ को कितनी अच्छी बनाना चाहते हो, आप अपनी लाइफ में कहाँ तक पहुँचना चाहते हो, ये चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्योंकि यही चीज़ है जो लोगों को आज के टाइम पे आपकी ओर ध्यान खींच रहा है, यही चीज़ है जो देखकर लोग आपको एक वैल्यूएबल पर्सन की तरह समझेंगे, आपकी यही चीज़ है जिससे लोग आपको जज करते हैं। अगर आज के टाइम पे आप ऐसा सोच रहे हो ना कि आप बहुत ही अच्छे इंसान हो और सामने वाले इंसान को बहुत प्यार करते हो और वो इंसान आपके प्यार को और आपको समझे, तो ये पॉसिबल होने वाला नहीं है। इसलिए आपको चीज़ें बदलनी होगी। इसका मतलब ये नहीं है कि बहुत शॉर्ट टाइम में आपको लाइफ में बहुत कुछ कर लेना है, लेकिन मेंटली आपको ऐसा सोचना स्टार्ट कर देना है कि आपको अब अपना सारा मेंटल फोकस और फिजिकली भी उसी चीज़ में एक्टिव रहना है, आपका सारा टाइम और एफर्ट वहीं पर जाएगा। दोस्तों तीसरी चीज जो कहता है कि हम अपनी हैप्पीनेस गलत रास्ते पे ढूंढ रहे हैं, wrong way to be happy. हम ना एकदम गलत है। अभी जहां पर भी हमारा पार्टनर हमें इग्नोर करने लगता है, जहां पर भी हमारा पार्टनर हमें वो प्रायोरिटी नहीं देता, तो हम क्या कहते हैं कि यार मेरा पार्टनर मुझे इग्नोर कर रहा है ना, तो मैं बहुत ज़्यादा परेशान हूँ, मैं बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो गया हूँ, इसके कारण मैं पढ़ाई नहीं कर पा रहा हूँ, इसके कारण मैं काम नहीं कर पा रहा हूँ। तो आप ये चाहते हो कि यार आपका पार्टनर आपको बहुत ही अच्छी तरह से ट्रीट करने लगे, बहुत ज़्यादा प्यार करने लगे, तो सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा, आप अच्छी तरह से अपना काम भी कर पाओगे और आपकी लाइफ नॉर्मल हो जाएगी। लेकिन ये हमारी हैप्पीनेस ढूंढने का ना बहुत ज़्यादा गलत तरीका है, क्योंकि मैं हमेशा ऐसे लोगों को कहता हूँ कि भाई तू ऐसे मत सोच कि वो इंसान तुझसे बात करने लगे, फिर तू खुश होने लगे और फिर तू अपना काम अच्छी तरह से करने लगे। लाइफ की जो भी सिचुएशन है, लाइफ में जो भी परिस्थिति है, वो इंसान तुमसे बात करे ना करे, तुम एक चीज़ करो कि तुम अपना काम करने लगो और अपने काम में और अपने हॉबीज़ में ना अपनी हैप्पीनेस ढूंढने लगो। क्योंकि क्या होगा, तुम किसी इंसान के पीछे भागोगे, एक साल भागोगे, दो साल भागोगे, फिर वहां से निराश होगे तो तुम खुश नहीं रह सकोगे। लेकिन जब तुम गोल बनाते हो और जब तुम अपने काम के पीछे भागते हो, तुम्हें जो अच्छा लगता है, तुम्हारी हॉबीज के पीछे भागते हो ना, तो वहां से तुम कभी निराश नहीं हो सकते। क्योंकि तुमने इतनी एफर्ट डाली तो कुछ ना कुछ तुम ऐसा कर ही लोगे जहां से तुम्हें अच्छा लगने लगे। और जब तुम अपने काम के कारण खुश होने लगते हो तो तुम जो चाहते थे कि तुम्हारा पार्टनर तुमसे बात करने लगे, ऑटोमेटिकली वो तुमसे बात करने लगता है। यानी कि हम उल्टा सोचते, हम ये सोचते कि पार्टनर अगर बात करने लगे तो मेरा काम अच्छा होने लगेगा, मैं काम में ध्यान दे पाऊंगा। मैं ये कहता हूं कि काम पे ध्यान देने लगो और पार्टनर के बिना खुश रहने लगो। तुम्हारा पार्टनर वो सब कुछ करेगा जो तुम चाहते हो। क्योंकि दोस्तों हम ना गलत जगह पे हैप्पीनेस इसलिए ढूंढ रहे हैं, हम किसी इंसान पे ढूंढ रहे होते हैं और वो हैप्पीनेस ना उधार की हैप्पीनेस होती है, उस इंसान के साथ वो चली जाती है, जब वो वापस आता है तो आती है। लेकिन जो हैप्पीनेस हम अपने शौकों से, जो हम अपनी लाइफस्टाइल से, अपनी सोच से या सेल्फ लव से या हमारे वर्क से क्रिएट करते हैं ना, वो हैप्पीनेस हमारी खुद की होती है। किसी भी सिचुएशन में ना हमें वो वीक फील नहीं करने देती। इससे क्या होगा, इससे आपका कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। जब आप कुछ अपनी लाइफ में अच्छा कर रहे होते हैं, जब आपका कॉन्फिडेंस बढ़ जाता है तो ऑटोमेटिकली सामने वाला कहीं ज़्यादा आपसे अट्रैक्ट तो होता ही होता है, लेकिन हर चीज़ें ऐसी बदल जाती है कि आप उनके ऊपर डिपेंड नहीं रहते और ऑटोमेटिकली वो इंसान आपसे बात करने के लिए प्रेरित होता है। चौथी चीज़ दोस्तों जो आपके लिए समझना मुश्किल लेकिन बहुत ज़्यादा जरूरी है कि ये गेम चेंज कैसे होती है। दोस्तों अब इमेजिन करिए इस टाइम को कि इस टाइम पे आप अपने आप को अपने पार्टनर के सामने कैसे रख रहे हो। काफ़ी टाइम से आप उनके सामने रो रहे हो, आप ये दिखा रहे हो कि भाई हमें तुम्हारी नीड है, आप उस इंसान को ऐसा दिखा रहे हो कि भाई हम तुम्हारे बिना रह नहीं सकते। इतनी इतनी बुरी हालत हम अपने आप की दिखा रहे हैं। इनफैक्ट हम उस इंसान के सामने गिड़गिड़ाकर अपनी वैल्यू कम ही करें ना, उनके सामने तो अपनी वैल्यू कम करें लेकिन खुद की नज़रों में भी अपनी वैल्यू कम कर देते हैं। लेकिन एक टाइम पे जब आप चीज़ें उनके सामने रोना धोना बंद कर देते हो और मेंटली फोकस अपनी लाइफ को बिल्ड करने लगते हो, तो जैसे मैंने आपको कहा, अपने काम से और सेल्फ लव से और खुद के तरीके से रहने से आपका सबसे पहला तो कॉन्फिडेंस बनता है, यानी कि आप खुद की नज़रों में अपने आप को अच्छा महसूस करने लगते हो। जब आप अंदर से अच्छा महसूस करोगे ना तो आप बाहर भी अच्छी तरह से लोगों को शो कर पाओगे। इनफैक्ट आपको करना भी नहीं पड़ेगा। अब आप उनकी नज़रों में खुद को नीचा नहीं दिखा रहे हो, इनफैक्ट तुम ऐसा भी शो करो कि भाई तुम उनके बिना भी खुश हो, तुम उनको भूल चुके हो, तुम्हें उसकी नीड भी नहीं है। जब ये चीज़ सामने वाला ऑब्जर्व करता है तुम्हें कि भाई तुम्हें उसकी कोई नीड नहीं है, तब सामने वाला कहीं ना कहीं इन सारी चीज़ों को ऑब्जर्व करके और आप में इतने ज़्यादा बदलाव जो इम्पॉसिबल था कि जो इंसान मेरे लिए रोता रहता है वो अपनी लाइफ में ज़्यादा एक्टिव हो जाता है और मेरे बिना खुश रह सकता है, इस चीज़ को एक्सेप्ट करना काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट होता है। और ये सब देख कर ना उनके माइंड में चीज़ें यही बनती है कि यार कहीं ना कहीं ये इंसान मुझसे ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि अब इसको मेरी नीड नहीं है। तो कहीं ना कहीं ये अंदर से ही, सबसे पहले तो ये अंदर से ही ना आपको प्रायोरिटी देने लगते हैं। अब ये सिचुएशन कैसे हो जाती है पता है आपको? जब एक रिश्ते की शुरुआत होती है और सामने वाला आपको इम्प्रेस करने की कोशिश करता है तब आपको बहुत ज़्यादा प्रायोरिटी देता है। इसका मतलब ये होता है कि तब आप उनके सामने रोते रोते उनको ये नहीं दिखाते कि भाई मैं तुम्हें बहुत ज़्यादा प्यार करता हूँ और तुम्हारे बिना रह नहीं सकते। तुम थोड़ा सोचते हो, तुम थोड़ा सा उसको पीछे ढकेलते हो और जल्दी से हाँ नहीं बोलते, इसलिए वो बहुत ज़्यादा मेहनत करते होते हैं। लेकिन रिलेशन में आने के बाद तुम ऐसा दिखाने लगते हो कि तुम ही सब कुछ है, हम तो तुम्हारे बिना रह नहीं पाएंगे, तब वो इंसान तुम्हें इग्नोर करना स्टार्ट करता है। दोस्तों बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता है कि भाई किसी का प्यार पाने के लिए, किसी इंसान को पाने के लिए इतनी ज़्यादा मेहनत करनी चाहिए क्या। अब कुछ लोगों को ऐसी कंडीशन में हर चीज़ करना नेगेटिव लग सकती है, लेकिन चीज़ समझने वाली ये है कि भाई किसी के सामने रोते रहना सॉल्यूशन नहीं है। अपनी लाइफ को बेहतर बनाना, खुद के करियर पे, खुद की हैप्पीनेस पे फोकस करना आपके लिए हमेशा बेनिफिट वाली चीज़ है। इसमें ऐसा कुछ नहीं है कि आप मेहनत कर रहे हो, अल्टीमेटली आप अपनी लाइफ को बेहतर बना रहे हो। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो साथ साथ में आप ये भी सीखते हो कि लाइफ या रिलेशन की किसी भी कंडीशन को बदलने के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है आपका एक्शन लेना। दोस्तों आपके रिलेशनशिप में ज़्यादा प्रॉब्लम है, आप पर्सनली मेरे साथ बात करना चाहते हो या मेरी लिखी हुई ebook को डाउनलोड करना चाहते हो तो उनके सारे लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से मिल जाएंगे। आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को फ्री में सब्सक्राइब करें। Thank you so much.